ek samay ki baat है, एक अनोखे गाँव में आर्यन नाम का एक युवा लड़का रहता था। आर्यन का परिवार गुजारा चलाने के लिए संघर्ष करता था और वह उनका बोझ कम करने का सपना देखता।
था।
चुनौतियों के बावजूद उनका दृढ़ संकल्प कभी नहीं डिगा। एक दिन गाँव में एक भव्य होटल ने अपने दरवाजे खोले, जिससे ग्रामीणों में उत्साह फैल। अपने परिवार की मदद करने की इच्छा से प्रेरित होकर आर्यन ने नौकरी के लिए आवेदन किया।
गया।
अपनी शानदार सेवाओं के लिए मशहूर इस होटल को कुशल वेटरों की तलाश की।
थी।
होटल प्रबंधक श्री शर्मा एक निश्चित उपस्थिति वाले उम्मीदवारों को काम पर रखने को प्राथमिकता देते थे, जो बेदाग और प्रस्तुत करने योग्य दिखते थे।
थे।
आर्यन निराश हो गया। उनकी विनम्र पृष्ठभूमि और परिष्कार की कमी के कारण उनका सपना अप्राप्य लग रहा।
था।
अपनी किस्मत बदलने के लिए बेताब आर्यन की नजर एक अजीबोगरीब विज्ञापन पर पड़ी। एक बॉयसूट जो किसी को भी तराशे हुए शरीर के साथ एक आकर्षक व्यक्तित्व में बदलने का दावा करता है।
है।
उत्पाद में तत्काल आत्मविश्वास और करिश्मा का वादा करने वाला नकली सिक्स पैक होने का दावा किया गया था। इसे अपने अवसर के रूप में देखते हुए आर्यन ने बॉयसूट खरीदने के लिए अपनी बचत का उपयोग।
किया।
बॉयसूट पहने आर्यन ने होटल में खुद को आकर्षण और सुंदरता के प्रतीक के रूप में प्रस्तुत किया। आर्यन के बदले रूप से प्रभावित होकर मिस्टर शर्मा ने उसे तुरंत काम पर होटल में आर्यन के दिन प्रशंसा और प्रशंसा से भरे हुए।
रख हुए थे।
आर्यन के अचानक परिवर्तन के पीछे के रहस्य से अनजान उसका परिवार खुशियां मना रहा।
था।
जैसे जैसे समय बीतता गया, आर्यन का दिल अपराधबोध से भारी होता।
गया।
बॉयसूट वरदान से अधिक बोझ जैसा लगा। सफलता और प्रशंसा के बावजूद आर्यन को खोखलापन महसूस हुआ, ये जानते हुए कि उसकी उपलब्धियां धोखे पर आधारित।
उस
उसकी बेईमानी के बोझ ने उसे निगल लिया, जिससे उसे शुरू में महसूस हुआ गौरव धूमिल हो गया। एक शाम जब आर्यन एक मेज परोस रहा था, उसने श्री शर्मा को गांव की एक प्रसिद्ध मूर्तिकला की प्रामाणिकता पर चर्चा करते हुए सुना। मूर्तिकला की सुंदरता उसकी खामियों में निहित है, जो ईमानदारी और निष्ठा का सार प्रदर्शित करती है। आर्यन का हृदय एहसास से हिल उठा। अपने धोखे का बोझ अब और सहन करने में असमर्थ आर्यन ने बॉयसूट के बारे में सच्चाई कबूल करते हुए श्री शर्मा से संपर्क किया। आश्चर्यचकित होकर श्री शर्मा ने आर्यन की ईमानदारी और सत्यनिष्ठा की प्रशंसा।
की।
उन्होंने आर्यन पर पड़ने वाले दबाव को समझा और सच स्वीकार करने के उनके साहस की सराहना की। आर्यन के कबूलनामे से प्रभावित होकर श्री शर्मा ने न केवल उसे माफ कर दिया, बल्कि उसकी ईमानदारी को सर्वोपरि महत्व देते हुए उसे एक प्रबंधकीय भूमिका में पदोन्नत भी किया।
किया।
आर्यन ने सीखा कि सच्ची सफलता दिखावे या शॉर्टकट के बारे में नहीं है, ये सत्यनिष्ठा, ईमानदारी और गलतियों को सुधारने की इच्छा के बारे में।
है।
गांव ने उनकी उपस्थिति के लिए नहीं बल्कि उनकी अटूट ईमानदारी के लिए उनकी सराहना की, जिससे वे सभी के लिए प्रेरणा बन गए। उस दिन के बाद से आर्यन अपना सिर ऊंचा करके चला, सत्य और निष्ठा के मूल्यों को अपनाया और अपने सिद्धांतों के माध्यम से वास्तविक सफलता पाई।